नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज का वीडियो लेक्चर अपना effect of parasitism on plant physiology. ठीक है, कल हमने parasitism के बारे में जानकारी ली थी कि parasitism जो है वो क्या होता है, ठीक है ना, parasitism हम किसको कहेंगे इसके बारे में हमने पढ़ा था। ठीक है, तो हमने देखा था कि कोई ऑर्गेनिज्म होता है और वो जो ऑर्गेनिज्म है वो ऑर्गेनिज्म किसी प्लांट को या प्लांट पार्ट को क्या करता है, अफेक्ट करता है। ठीक है, तो उसकी वजह से उस प्लांट में क्या होता है, एक रोग होता है, डिजीज़ होती है, जिसको हमने बोला parasitism. ठीक है, और वो जो पैरासाइट है वो अगर डिजीज़ कोज करता है तो उसको बोला हमने क्या, पैथोजन। उसको क्या बोला हमने, पैथोजन बोला। और उस सिस्टम को हमने बोला पैथोजेनिसिटी। ये हमने पिछले वाले वीडियो के अंदर बात करी थी parasitism के अंदर। ठीक है, और हमने ये भी जाना कि parasitism और पैथोजेनिसिटी वो दोनों एक ही पैरेलल चीज़ है, मतलब एक ही बात है, उसमें दोनों में कोई अंतर नहीं है। ठीक है, तो ये हम कल जो है बात कर चुके थे इसके बारे में। अब हम बात करेंगे यहाँ पर इसकी इफ़ेक्ट की, कि ये जो parasitism होता है या जो पैथोजेनिसिटी होती है, इस पैथोजेनिसिटी या parasitism का प्लांट की physiology के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, मतलब क्या-क्या चीज़ें वो प्रभावित करता है। जैसे ह्यूमन के अंदर अगर कोई डिजीज़ हो जाती है, फॉर एग्जांपल इन्फ्लुएंजा हो गया, आपको कि जुकाम हो गया, तो जुकाम हो गया तो क्या जुकाम होता है तो केवल क्या नाक ही बंद होती है? नहीं, हेडेक भी होता है, है ना, बदन भी दर्द करता है, और भी बहुत सारे कई सारे सिम्टम हमें नज़र आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कोई पैथोजन, देखो उसको समझने की कोशिश करते हैं अपन। पहले तो हम पॉइंट डाल लेते हैं। पॉइंट क्या है हमारा, effect, effect of parasitism, effect of parasitism on plant physiology, on plant physiology, on plant physiology. ठीक है ना, प्लांट की physiology पर जो parasitism है उसका क्या इफेक्ट होता है, ये हमारा आज का क्या है टॉपिक है। ठीक है, चलिए ओके, हम्म ठीक है, चलिए तो मैं थोड़ा वेट कर रहा हूँ कि कोई अगर स्टूडेंट कनेक्ट हो जाते हैं तो ठीक है।
कोई नहीं, ठीक। चलिए तो हम शुरू करते हैं इसको। तो देखो effect of parasitism जो है plant, effect of parasitism on plant physiology, उसकी हम बात कर रहे हैं। तो देखिए सम-, समझने की कोशिश करते हैं अपन कि यहाँ पर कोई ये एक ऑर्गेनिज्म है ना, ये ऑर्गेनिज्म है, कुछ भी हो सकता है ये, ठीक है, कोई पैथोजन है या ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इसको आप क्या बोलोगे, पैथोजन, ठीक है। अब ये पैथोजन क्या करता है, ये पैथोजन अटैक करता है, ये पैथोजन क्या करता है, ये पैथोजन अटैक करता है। किसके ऊपर अटैक करता है पैथोजन, किसी प्लांट के ऊपर। अब ये प्लांट है अपना, ये प्लांट की क्या है, लीफ है, ठीक है। इस लीफ के ऊपर ये इसने कर दिया यहाँ पर अटैक, इस प्लांट की लीफ पर इसने क्या कर दिया, अटैक कर दिया, ठीक है। मतलब इस पैथोजन ने इस प्लांट लीफ को क्या कर दिया, इन्फेक्ट कर दिया, प्रभावित कर दिया, ठीक है, इन्फेक्शन कर दिया। किसके लिए किया, क्योंकि ये पैथोजन यहाँ से क्या करेगा, इस में इन्फेक्शन करके यहाँ से ये क्या प्राप्त करेगा, फूड, फूड को प्राप्त करेगा, फूड लेगा, फूड के लिए करेगा ये, क्योंकि यहाँ पर ये फूड लेगा और फूड लेकर ये यहाँ पर क्या होगा, रिप्रोड्यूस भी होगा और रिप्रोड्यूस होकर अपनी प्रोजेनी बनाएगा, ठीक है ना, यानी कि अपनी पॉपुलेशन तैयार करेगा और वो आगे इन्फेक्शन करेगी, ठीक है। तो ये फूड जब लेता है यहाँ से या रिप्रोड्यूस करता है तो ये वास्तव में करता क्या है, ये इंटरफेयर करता है, ठीक है ना, इंटरफेयर करता है किसके अंदर, ये जो लीफ है इस लीफ की फिजियोलॉजी में, ठीक है। और इसमें इंटरफेयर होता है तो यहाँ पर क्या दिखाई देते हैं, सिम्टम दिखाई देते हैं हमें। उस सिम्टम के आधार पर देखो, एक तो यह आए, सीधी सीधी बात है, पैथोजन सेल के अंदर एंटर कर जाए या सेल के ऊपर से, जैसे मान लो ये सेल है और इस सेल के अंदर कोई फंगस या कुछ भी चीज़ है तो वो इसके अंदर फंगस या बैक्टीरिया है या कोई कीट है वो इसके अंदर एंटर कर जाए, मान लो यहाँ जाकर बैठ जाए, ठीक है, यहाँ जाकर ये बैठ गया और यहाँ से ये फूड ले रहा है, कोई इफेक्ट नहीं कर रहा, आसपास की न सेल को इफेक्ट कर रहा है ना इस सेल को इफेक्ट कर रहा है, जो फूड इसको मिल रहा है वो आ-, आसानी से ले रहा है, तो कोई सिम्टम नजर नहीं आएगा क्योंकि इसकी फिजियोलॉजी के अंदर कोई चेंजेज ही नहीं कर रहा, बस इसको तो जो फूड चाहिए वो इसको ले रहा है और वो खा रहा है अपना, और कोई चे-, बदलाव नहीं कर रहा, तो इसकी फिजियोलॉजी में कोई बदलाव नहीं होगा तो हमें कोई सिम्टम ही नजर आए नहीं आएगा, क्योंकि हम कहेंगे ना कहीं तो हेल्दी है, ये टिश्यू क्या है, हेल्दी है, ये बात हुई ना। तो अब ये क्या करते हैं, जो पैथोजन होते हैं वो यहाँ से फूड लेते हैं, तो फूड लेते हैं तो इस, इसको इन्वेड किया उसने, मान लो इस एरिया को इन्वेड किया तो यहाँ तक का फूड जो है वो ले लिया उसने, यहाँ तक का फूड क्या कर लिया, ले लिया। अब यहाँ फूड खत्म हो गया तो वो क्या करेगा, वो नेक्स्ट पार्ट में इन्वेजन करेगा, इस वाली सेल के अंदर ट्रांसफर करेगा अपने आप को। यहाँ से भी इसने फूड ले लिया तो वो इस वाली सेल को ट्रांसफर करेगा अपने आप को। तो ऐसे वो क्या करेगा, अलग-अलग सेल के अंदर ट्रांसफ़र होता हुआ चला जाएगा और अलग-अलग में जाकर वो अपनी यहाँ ग्रोथ करता रहेगा। अब ग्रोथ करेगा तो डेवलपमेंट भी करेगा। बात समझ में आ गई? मतलब यहाँ पर जो पैथोजन था वो फैलता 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 अलग आसपास की सारी कोशिकाओं के अंदर चला गया। तो जब ये चला गया ना तो यहाँ पर हमें सिम्टम नजर आ गया, क्योंकि यहाँ सेल डैमेज हो गई। सेल डैमेज हो गई तो हमें यहाँ पर नजर आ गया कि यहाँ पर कुछ धब्बे धब्बे से नजर आ रहे हैं। ये क्या है? पैथोजेनिसिटी। इस तरह से हम पता लगाते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर पैरासाइट जो है वो बैठा हुआ है और वो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहा है। अब वो यहाँ पर क्या क्या गड़बड़ करता है उसी का ही हमें यहाँ पर स्टडी करना है। तो देखो ये बात तो समझ में आ गई हम। तो ये क्या करेगा, जब ये फूड को ऑब्टेन करेगा, यहाँ पर रिप्रोड्यूस करेगा, रिप्रोडक्शन करेगा, तो ये क्या करेगा, साथ ही आल्सो इंटरफेयर करेगा, also interfere with with different with different physiological physiological function, ठीक है ना। यहाँ पर ये अलग-अलग तरह के फिजियोलॉजिकल जो फंक्शन है, डिफरेंट टाइप के फिजियोलॉजिकल जो फंक्शन है, उनको क्या करेगा, ये इंटरफेयर करेगा, ठीक है। जब ये इंटरफेयर होगा इसके अंदर तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि भाई डिजीज क्या हो गई है, डेवलप हो गई, डेवलप हो गई। और वो डिजीज को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, बाय द सिम्टम के द्वारा। डिफरेंट टाइप के सिम्टम जो है वो प्रोड्यूस होंगे यहाँ पर, और उन सिम्टम के आधार पर हम ये पता लगाएंगे कि यहाँ पर डिजीज जो है वो डेवलप हो गई। तो कहने का मतलब ये है कि कोई पैथोजन जब इन्फेक्शन करता है किसी प्लांट के ऊपर, तो वो पैथोजन वहाँ से क्या क्या ऑब्टेन करता है, फूड ऑब्टेन करता है। और वो फूड ऑब्टेन करने के साथ साथ इसके अलग-अलग फिजियोलॉजिकल फंक्शन को भी क्या करता है, इंटरफेयर करता है। इसकी वजह से प्लांट के अंदर डिफरेंट टाइप के सिम्टम्स जो होते हैं वो प्रोड्यूस हो जाते हैं, ठीक है। अब ये कौन से सिम्टम्स होते हैं या कौन से अफेक्ट होते हैं जो ये प्रभावित करता है, कौन सी फिजियोलॉजिकल फंक्शन है जिनको ये अफेक्ट करता है, तो उसमें हमारे पास है सबसे पहला number effect on photosynthesis, effect on photosynthesis, ठीक है ना। किसके ऊपर इफेक्ट करता है, फोटोसिंथेसिस के ऊपर इफेक्ट करेगा, ठीक है। किसके ऊपर इफेक्ट करेगा, फोटोसिंथेसिस के ऊपर इफेक्ट करेगा। जैसे कि देखो कैसे करेगा, कोई पैथोजन है फोटोसिंथेसिस पर कैसे करेगा, फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है, लीफ के अंदर होता है, ठीक है। तो ये लीफ है आपकी, मान लेते हैं ये लीफ है, ठीक है। और ये लीफ जो है बिल्कुल किस तरह की है, हरे कलर की है। यहाँ पर हरा रंग है, लीफ के अंदर कैसा रंग होता है, हरा। इसमें हम हरा रंग भर देते हैं, ठीक है। ये लीजिए, ये इस तरीके से हरे रंग की लीफ है आपके पास, क्लियर, ठीक है। ये हरे रंग की लीफ हो गई एकदम क्लियर कट, ठीक है। तो अब कोई पैथोजन यहाँ पर आएगा, जैसे मान लो यहाँ पर कोई पैथोजन आ गया, ये आ गया यहाँ पर, हम पैथोजन आ गया, ठीक है। ये पैथोजन क्या करेगा यहाँ पर, ये पैथोजन कोज कर सकता है क्या, देखो एक तो कर सकता है ये क्लोरोसिस को कोज, क्लोरोसिस, समझ में आई बात। दूसरा ये कर सकता है लीफ स्पॉट को कोज, लीफ स्पॉट बना सकता है, ठीक है। और तीसरा कर सकता है ये नेक्रोसिस, नेक्रोसिस, ठीक है। नेक्रोसिस या लेजन जो है ये नेक्रेटिक लेजन या नेक्रोसिस या नेक्रेटिक लेजन, इसको हम लेजन भी बोलते हैं, ये बनाता है यहाँ, ठीक है। देखो जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हम करें बात इसकी कि साहब ये आया आपका, है ना, जो भी है यहाँ पर, ये इसने क्या किया, यहाँ पर ये आ गया और इसने यहाँ पर क्या कर दिया, ये क्लोरोसिस कर दिया, ठीक है। क्या कर दिया इसने, क्लोरोसिस कर दिया। ये लीफ के अंदर ये क्या हो गया, क्लोरोसिस हो गया। क्लोरोसिस का मतलब हो गया कि यहाँ पर जो हरा रंग था वो तो गायब हो गया और पत्ती कैसी होने लगी, हल्की सफ़ेद और पीली सी पड़ने लगी पत्ती। तो ये पत्ती का जो हल्का रंग है यहाँ पर सफ़ेद होना, हल्का पीला पड़ना, ये क्या कहलाता है भाई, ये कहलाता है क्लोरोसिस। क्या कहलाता है ये, ये कहलाता है क्लोरोसिस। समझ में आ गई बात? ये क्या कहलाएगा आपका, ये कहलाएगा क्लोरोसिस, ठीक है। अब यहाँ पर हल्की सी क्या हो जाएगी, पत्ती पीली पड़ने लग जाएगी। इस इस चीज़ को तो हम क्या बोलेंगे, क्लोरोसिस बोलेंगे, ठीक है। देखो पहले हरी थी, फिर पड़ने लगी ये पीली, और पीली पड़ते पड़ते ये कैसी हो जाएगी, सफ़ेद हो जाएगी। तो इस अवस्था को तो क्या बोला जाएगा, क्लोरोसिस बोला जाएगा। तो ये तो हो गया क्लोरोसिस, समझ में आया, ठीक। लीफ स्पॉट, लीफ स्पॉट को हम ऐसे समझे कि जो पत्ती होती है उस पत्ती के ऊपर हल्के हल्के से क्या बन जाते हैं, स्पॉट बनना शुरू हो जाते हैं। इस तरह से ये स्पॉट बनाते हैं, ठीक है। बीच बीच में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह के क्या बन जाएंगे जी, स्पॉट बन जाएंगे, इस तरह के स्पॉट बन जाएंगे। देखिएगा ये इस तरह के जो है स्पॉट बन जाएंगे इसके ऊपर, तो ये स्पॉट बन जाएंगे, इसको बोलेंगे हम लीफ स्पॉट, ठीक है ना। कहीं पर बड़े होंगे, कहीं पर छोटे होंगे, इस तरह के स्पॉट बन जाएंगे। अब नेक्रोसिस क्या होगा, देखो नेक्रोसिस क्या होगा, नेक्रोसिस में क्या होगा, नेक्रोसिस में पत्ती जो है वो इस तरह से आपको जली हुई नजर आएगी। पत्ती जो है ना वो कैसी नजर आएगी, जली हुई नजर आएगी, इस तरह की, इस तरह की पत्ती आपको जली हुई नजर आएगी, इसको बोलेंगे हम नेक्रोसिस।
ठीक है, ये इस तरह से बिल्कुल एकदम से, अ, ख़त्म पत्ती नजर आएगी, ये आपको लगेगा कि ये पत्ती यहाँ से ख़राब हो गई है। तो ये तो बन गया लीफ स्पॉट। लीफ स्पॉट यहाँ भी बना देते हैं एक दो, समझ में आ जाएगा आपको। इसको तो बोलेंगे हम लीफ स्पॉट और इसको बोलेंगे नेक्रोसिस या लेजन। अब ये जो लेजन होते हैं ना, ये, अ, भैया डार्क, अधिकतम डार्क, थोड़ा सा ग्रे, अ, ब्राउन कलर के, डार्क ब्राउन, डार्क ब्राउन, एक सूखा सा, जैसे सूख पत्ती सूख जाती है उस तरह का कलर यहाँ पर शो होता है। तो ये कंडीशन यहाँ पर बनती है लीफ की, ठीक है। किसकी वजह से? जब पैथोजन यहाँ से क्या ले लेता है, फूड ले लेता है, फूड ले लेता है तो वो इस तरह की कंडीशन बनती है। तो सिंपल सी बात है, जब इस तरह की कंडीशन बनती है तो इसका मतलब है कि क्या होगा, अब पत्ती के पास हरा रंग कितना सा बचा है, इतना सा हरा रंग बचा है, मतलब इतना ही हरा सा पार्ट बचा है, तो इसका मतलब कि इसका जो फोटोसिंथेटिक एरिया है वो क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर रिड्यूस हो जाता है क्या, फोटोसिंथेटिक एरिया। तो फोटोसिंथेटिक एरिया क्या हो गया यहाँ पर, रिड्यूस हो गया। जब फोटोसिंथेटिक एरिया रिड्यूस हो गया तो जाहिर सी बात है फोटोसिंथेसिस भी क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इसकी वजह से क्या हो जाता है, रिड्यूस फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस भी रिड्यूस हो गया तो ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगी, यानी कि फूड नहीं बना पाएगी, ठीक है। एक कारण तो ये रहा फोटोसिंथेसिस पे इफेक्ट होने का, कि पैथोजन जब यहाँ पर डिजीज कोज करेगा तो उसकी वजह से ये या तो क्लोरोसिस कर सकता है, लीफ स्पॉट बना सकता है, नेक्रोसिस या लेजन का फॉर्मेशन कर सकता है, ठीक है ना। ऐसी सूखी सी पत्ती देखी होगी आपने, आधी गीली पत्ती होती है और आधी सूखी पत्ती होती है, उस तरह से, है ना। साथ ही ये क्या करता है, अब ये इस तरह की कंडीशन बन जाती है तो हरा पार्ट पत्ती में कितना रहता है, कम हो जाता है। कम होने की वजह से इसका जो फोटोसिंथेटिक एरिया है वो कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो फोटोसिंथेसिस भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक की बात क्लियर हो गई, ओके। अब देखो इसके अलावा ये जो पैथोजन है ना, यही नहीं रुकते, इसके अलावा ये पैथोजन कुछ टॉक्सिन भी प्रोड्यूस करते हैं, डायरेक्ट टॉक्सिन भी प्रोड्यूस करेगा, डायरेक्ट ये कुछ टॉक्सिन भी क्या कर सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है। ये टॉक्सिन क्या कर सकते हैं, ये टॉक्सिन भी इनहिबिट कर सकते हैं डायरेक्टली फोटोसिंथेसिस को, इनहिबिट कर सकते हैं फोटोसिंथेसिस को, है ना, फोटोसिंथेसिस को ये इनहिबिट कर सकते हैं। अब उस फोटोसिंथेसिस में भी किसको इफेक्ट करते हैं ज़्यादातर, ज़्यादातर ये करते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट को, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट को ये इनहिबिट करते हैं। जब इस तरह की कंडीशन बनती है तो फोटोसिंथेसिस अपने आप ही क्या हो जाता है, कम हो जाता है। आगे बात समझ में, तो ये बात हुई हमारी किसकी, इफेक्ट ऑन फोटोसिंथेसिस की, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं हम। ये तो बात हो गई हमारी इफेक्ट ऑन फोटोसिंथेसिस, ठीक है ना, फोटोसिंथेसिस पर क्या इफेक्ट होगा। अब आ जाओ नंबर दो, नंबर दो बात कर लेते हैं, नंबर सेकंड, ठीक है। नंबर सेकंड में आ जाओ, नंबर सेकंड में देखो, नंबर सेकंड है हमारे पास effect, effect on translocation, effect on translocation of water, of water and nutrient, water and nutrient के ट्रांसलोकेशन पर क्या इफेक्ट होगा, ठीक है, ये है हमारे पास, ठीक। तो effect on translocation of water and nutrient, तो देखो क्या होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल माने हम यहाँ पर कि ये आपकी क्या है जी, जाइलम है, ऐसा मान लेते हैं हम कि ये क्या है, जाइलम है, और इसके साथ ही यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है आपका, फ्लोएम जुड़ा हुआ है। ये फ्लोएम है जिसके अंदर ये चालनी नलिका है, ठीक है, सीव ट्यूब लगी हुई है यहाँ पर, ये इस तरह से ये सीव ट्यूब है, और ये आपका क्या है, जाइलम है, जिसके अंदर ये ट्रैकेड, ट्रैकेड जो है वो बना हुआ है इस तरह से, ठीक है, ये थोड़ा सा इस तरह का होता है ट्रैकेड, और ये क्या है आपका जाइलम है, ठीक है, इस तरह से मान लेते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका जाइलम, इसको तो हम क्या बोल रहे हैं, जाइलम बोल रहे हैं, और इसको क्या बोल रहे हैं हम, फ्लोएम बोल रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कोई पैथोजन है और वो पैथोजन आकर यहाँ पर क्या करता है, अपना ग्रोथ कर लेता है, ठीक है, यहाँ पर भी वो ग्रोथ कर सकता है, तो यहाँ पर भी वो क्या कर लेता है, ग्रोथ कर लेता है, यहाँ पर भी वो ग्रोथ कर लेता है। तो इस तरीके से ये क्या करता है, इस पूरे एरिया को भर देता है, इस पूरे एरिया को क्या कर देता है, भर देता है, ठीक है। ये पैथोजन है, ये क्या है, पैथोजन है, ठीक है। ये जो ग्रीन कलर का है ये पैथोजन, इसने इसको भर दिया। अब देखो जब ट्रांसपोर्टेशन होता है ना, तो ट्रांसपोर्टेशन होता है तो जो वाटर होता है, सॉरी जो वाटर है वो वाटर तो नीचे से ऊपर की तरफ में मूवमेंट करता है, ठीक है, और जो फूड होता है, फूड यानी कि न्यूट्रिएंट होता है, फूड या न्यूट्रिएंट जो होता है, इसका फूड जो होता है वो ऊपर से नीचे की तरफ में मूवमेंट करता है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि ये हमारे पास में एक कोई प्लांट है इस तरीके से, ठीक है, ये इस तरीके से हमारे पास में एक प्लांट है, और हम ये मान के चल रहे हैं कि इस प्लांट के किसी एरिया के अंदर, अब इसमें से कोई सा भी आप एरिया ले लीजिए, फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि यहाँ पर ये वाले पार्ट के अंदर, देखो ये वाला पार्ट हमने ले लिया, इस पार्ट में ये कहानी बन रही है, ठीक है। तो वाटर जो है ना रूट से, ये रूट है यहाँ पर, इन रूट से जो वाटर है वो मूवमेंट करता हुआ तो आएगा, यहाँ तक तो पहुंचेगा, यहाँ तक तो वाटर पहुंचेगा, लेकिन इसके आगे नहीं जाएगा। बात समझ में आ गई? वाटर यहाँ से यहाँ तक तो पहुंचेगा लेकिन इसके आगे जाना मुश्किल हो जाएगा। तो इसके आगे नहीं जाएगा तो इस वाले पार्ट को, जो ये पोर्शन है, इधर वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, इन पोर्शंस को वाटर नहीं मिल पाएगा, सीधी सी बात है। दूसरी चीज, जो फूड यहाँ पर बनने वाला है, जो फूड यहाँ पर बनने वाला है वो फूड वहाँ से यहाँ तो आएगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बैक्टीरिया है, तो वो फूड नीचे की तरफ में भी नहीं जाएगा, नहीं जाएगा ना, तो नहीं जाएगा तो नीचे भी जड़ों तक वो नहीं मिलेगा और इधर ऊपर भी इस तक, इस पार्ट तक नहीं मिलेगा। तो ये जो पादप का ये वाला जो भाग है वो क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। समझ में आ गई? ठीक है। तो ये पैथोजन वाटर के ट्रांसलोकेशन और न्यूट्रिएंट के ट्रांसलोकेशन में क्या करते हैं, इंटरफेयर करते हैं, ठीक है। तो अब देखो इसके अलावा भी और क्या कर सकते हैं, हम इसको लिख लेते हैं, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, ये जो पैथोजन होता है वो पैथोजन नंबर एक इंटरफेयर करता है। सबसे पहली बात तो इंटरफेयर करेगा, इंटरफेयर किसमें करेगा, interfere with upward, interfere with upward trans, translocation, translocation of water, translocation of water. सबसे पहली बात कि ये पानी को ऊपर नहीं जाने देगा। अब पानी के साथ साथ क्या जाती है, इनऑर्गेनिक कंटेंट भी जाते हैं, तो इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, ठीक है ना, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट को भी ये जाने नहीं देगा। क्लियर बात यहाँ तक की। दूसरी क्या इफेक्ट करेगा ये, ये इफेक्ट करेगा on absorption of water, absorption of water by root, ठीक है ना। भाई जब पानी ऊपर ही नहीं जा रहा तो रूट क्यों एब्जॉर्प्शन करेगी, तो एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, ठीक है ना। अब एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, नीचे से पानी का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो ट्रांसलोकेशन भी इफेक्ट होगा, ठीक है ना। जाइलम भी पानी को क्यों लो-, सोखेगी, पानी को ऊपर की तरफ नहीं चढ़ाया जाएगा, सीधी सीधी बात है। बात समझ में आ गई? देखो पहली बात हमने की कि सबसे पहले तो अपवर्ड ट्रांसलोकेशन में क्या करता है ये, इंटरफेयर करेगा। तो इंटरफेयर करेगा तो रूट जो है वो पानी को नहीं सोखेगी, पानी को नहीं सोखेगी तो जाइलम के अंदर जो ट्रांसलोकेशन है वो भी नहीं होगा, ठीक है ना। तीसरा नंबर क्या हो जाएगा, Effect on translocation, translocation, effect on translocation of water, of water through, through the xylem, through the xylem, ठीक है ना। जाइलम के थ्रू जो है वाटर ट्रांसलोकेट नहीं होगा। बात समझ में आ गई। तो वाटर ना तो ऊपर जाएगा, जब वाटर ऊपर नहीं जाएगा, पानी ऊपर नहीं जाएगा, फूड को एब्जॉर्ब नहीं किया जाएगा, सॉरी वाटर को एब्जॉर्ब नहीं किया जाएगा, तो डेफिनेटली ऊपर का जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम बात करें तो ऊपर बनने वाला फूड भी नीचे नहीं आएगा, ठीक है ना। तो तीसरी बात क्या हो जाएगी हमारी, इफेक्ट या इफेक्ट बोलो या इंटरफेयर बोलो, effect on translocation, translocation of organic nutrient, organic nutrient through phloem, ठीक है ना। तो ये भी ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट जो है फ्लोएम के थ्रू जो ट्रांसपोर्ट होता है उसमें भी क्या होगा, इफेक्ट होगा, वो भी नीचे की तरफ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये बातें होंगी हमारी कुछ। इसके अलावा ट्रांसपीरेशन रेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि जब पत्तियों के अंदर अगर यही इन्फेक्शन जाइलम और फ्लोएम के अंदर ना होकर किसमें होता, लीफ के अंदर होता। एक और बात लिख देते हैं हम, मान लीजिए ये लीफ होती और लीफ में क्या होता, इन्फेक्शन होता। लीफ में अगर इन्फेक्शन होता तो इन्फेक्शन की वजह से जो ट्रांसक्रिप्शन है, ठीक है ना, सॉरी ट्रांसपीरेशन है, ट्रांसपीरेशन, ये ट्रांसपीरेशन क्या हो जाता, इंक्रीज हो जाता, और इंक्रीज हो जाता और बीच में कहीं जाइलम और फ्लोएम में कोई जो है बैक्टीरिया वो फंसा हुआ है तो पानी ऊपर जा ही नहीं पा रहा। देखो जैसे मान लो यहाँ पर लीफ है और इन लीफ के अंदर क्या हो रहा है, इन लीफ के अंदर इन्फेक्शन होना शुरू हो गया, इन लीफ के अंदर इन्फेक्शन शुरू हो गया तो ये तेजी से ट्रांसपीरेशन करना शुरू करेगी। तेजी से ट्रांसपीरेशन जैसे ही ये शुरू करेंगी, यहाँ पर ब्लॉकेज है ऑलरेडी, यहाँ पर बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो रखा है, तो ट्रांसपीरेशन के कारण क्या होगा, वाटर तो इवेपोराइज हो जाएगा, और वाटर के वेपोराइजेशन, ये इवेपोरेट होने से या वेपर बनने से यहाँ पर क्या होगा, ये पौधे का तना, ये पत्तियां क्या हो जाएंगी, सूखने लग जाएंगी। इस तरह से ये क्या करेंगे, इफेक्ट करेगा किसके ऊपर, ट्रांसलोकेशन पर। कौन, पैरासाइट। ये याद रखने वाली बात हो गई हमारी कि पैरासाइट जो है वो फोटोसिंथेसिस के अलावा वाटर और जो न्यूट्रिएंट का जो ट्रांसलोकेशन है उसको भी क्या करता है, ये अफेक्ट करता है। तो ये बात हमें याद रहने वाली है, है ना। अब आ जाओ नंबर तीन, नंबर तीन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पर, इफेक्ट ऑन प्लांट रेस्पिरेशन, ठीक है। नंबर तीन क्या आ जाएगा आपका, इफेक्ट ऑन प्लांट रेस्पिरेशन।
नंबर तीन पॉइंट डाल लेते हैं नंबर तीन का यहाँ पर, और आ जाइए इफेक्ट ऑन प्लांट रेस्पिरेशन, ठीक है ना, प्लांट के श्वसन में क्या इफेक्ट डालेगा, ठीक है। तो देखो जब कोई सेल, ठीक है, जब कोई सेल क्या हो, इन्फेक्ट हो, तो इसको हम लिख सकते हैं इन्फेक्टेड सेल, ठीक है। ये जो सेल है अपने पास में इस तरह से कोशिकाएँ होती हैं, उन कोशिकाओं में से कोई कोशिका ऐसी है जिसमें क्या हो रखा है, इन्फेक्शन हो रखा है। मान लेते हैं ये सेल है जिसके अंदर ये इन्फेक्शन हो रहा है, तो जाहिर सी बात है जब सेल इन्फेक्ट होती है तो जो रेस्पिरेशन है उसकी दर बढ़ जाती है। क्या होता है, रेस्पिरेशन क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, उसकी दर बढ़ जाएगी, ठीक है ना। और जैसे जैसे इन्फेक्शन बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि अभी एक सेल में तो है ही नहीं, एक सेल में भी ये धीरे धीरे बढ़ेगा, इसके अलावा दूसरी सेल में भी ट्रांसफर होगा, फिर तीसरी सेल में भी ट्रांसफर होगा, तो टिश्यू के अंदर क्या होगा, कंटिन्यूस ये रेस्पिरेशन की दर जो है वो बढ़ती रहेगी, ठीक है ना। तो ये जो रेस्पिरेशन है ये कंटिन्यूस क्या होता है, राइज होता है, मतलब कि बढ़ता रहता है। राइज का मतलब बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। क्यों बढ़ता रहता है ये कंटिन्यूस राइज होने का कारण क्या है? कंटिन्यूस राइज होने का कारण है कि ये प्रोजेनी धीरे धीरे यहाँ पर क्या कर रही है, यहाँ पर अपनी प्रोजेनी तैयार कर रही है। ये जो ऑर्गेनिज्म है यहाँ पर अपनी प्रोजेनी तैयार कर रहा है, यानी कि यहाँ पर क्या कर रहा है, मल्टीप्लिकेशन कर रहा है। तो ये राइजिंग जो होती है ये होती है ड्यू टू मल्टीप्लिकेशन। एक तो ये द्वि-, ये गुणन कर रहा हो या फिर इसने मल्टीप्लिकेशन भी कर लिया हो तो भी अपने क्या बना रहा हो, बी स्पोर बना रहा हो, बीजाणु बना रहा हो, ठीक है ना। And sporulation, and, and sporulation of pathogen, pathogen का क्या हो रहा हो, स्पोरुलेशन हो रहा हो, मतलब कि वो स्पोर के अंदर कन्वर्ट हो रहा हो, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है, रेस्पिरेशन की दर बढ़ जाती है, ठीक। दूसरी चीज, अगर मान लीजिए पैथोजन ऐसा हो जो घाव पैदा करता हो, नेक्रोटिक टाइप का हो, तो उसकी वजह से क्या होगा, तो उसकी वजह से जो, अ, इन्फेक्टेड सेल है, इन्फेक्टेड सेल है वो क्या करेगी, वो फिनोलिक कंपाउंड सीक्रेट कर देगी। फिनोलिक कंपाउंड जो है वो सीक्रेट करेगी सेल, ठीक है ना भाई। नॉर्मल इन्फेक्शन हो गया तो रेस्पिरेशन की रेट बढ़ेगी, सीधी सीधी बात है। अगर वो नेक्रोटिक टाइप का है, पौधे को घाव पैदा कर रहा है, पौधे की कोशिकाओं को नष्ट कर रहा है, तो क्या होगा, पौधा भी अपने बचाव में क्या करेगा, एक फिनोलिक कंपाउंड को प्रोड्यूस करेगा। फिनोलिक कंपोनेंट प्रोड्यूस तो होगा, फिनोलिक कंपाउंड जो है वो प्रोड्यूस तो होगा, लेकिन साथ ही साथ ये क्या होगा, ये रेस्पिरेशन की रेट को बढ़ा देगा, ठीक है ना। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, रेस्पिरेशन की दर से फिर से इंक्रीज हो जाएगी।
ठीक है ना। ये जो रेस्पिरेशन है ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो ये इंक्रीज हो जाएगा तो इसके साथ साथ क्या होगा, इसके, इसके साथ साथ ही इस फिनोलिक कंपाउंड का क्या हो जाएगा, एक्युमुलेशन हो जाएगा इस कोशिका के अंदर। मतलब यहाँ पर ये फिनोलिक कंपाउंड जमना शुरू हो जाएंगे इस तरह से आसपास में कोशिका के अंदर। और साथ ही साथ क्या होगा, ऑक्सीडेशन बढ़ जाएगा, ऑक्सीडेशन जो है ये बढ़ जाएगा, यानी कि ऑक्सीकरण की क्रिया बढ़ जाएगी और इन फिनोलिक कंपाउंड का एक्युमुलेशन हो जाएगा जब अगर वो नेक्रोटिक कंडीशन में होगा। तो सीधी सीधी बात है, ये जो एक्युमुलेशन होगा, ये ऑक्सीडेशन होगा किसका, फिनोलिक कंपाउंड का। ये फिनोलिक कंपाउंड जो होते हैं वो होते हैं रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी अनकपलर, ठीक है, अनकपलर, ठीक है। मतलब ये क्या करेंगे, इस रेस्पिरेशन को ड्रॉप करने की कोशिश करेंगे, स्टॉप करने की कोशिश करेंगे अगर ये इस तरह के फिनोलिक कंपाउंड यहाँ पर प्रोड्यूस होना शुरू हो गए तो, ठीक है। तो ये हो गया इफेक्ट ऑफ प्लांट रेस्पिरेशन। तो प्लांट रेस्पिरेशन में क्या होगा कि जब कोई इन्फेक्शन होगा प्लांट की सेल के ऊपर, उसकी लीफ के ऊपर, तो उसका रेस्पिरेशन इंक्रीज हो जाएगा और वो कंटिन्यूस राइज होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि पैथोजन वहाँ पर मल्टीप्लिकेशन कर रहा है या स्पोरुलेशन यानी कि स्पोर का फॉर्मेशन कर रहा है। इसके अलावा ये यहाँ पर फिनोलिक कंपाउंड सीक्रेट करेगा, तो ये फिनोलिक कंपाउंड जो है यहाँ पर एक्युमुलेट हो जाएंगे इसके अंदर, सेल के अंदर, और उनका हो जाएगा ऑक्सीडेशन। अगर इनका ऑक्सीडेशन हो गया तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए क्या होते हैं, अनकपलर होते हैं, यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम को इनहिबिट करते हैं, उसको आगे नहीं बढ़ने देते, ठीक है। इस वजह से पौधा रेस्पिरेशन नहीं कर पाएगा और मर जाएगा, या वो पार्ट जो है वो मर जाएगा, डेड हो जाएगा। नंबर चार बात करें हम, इफेक्ट, effect on permeability, permeability, ठीक है ना, परमिएबिलिटी के ऊपर क्या इफेक्ट होगा। तो देखिए हमारे पास क्या है, सेल, कोशिका है, ठीक है, और ये कोशिका में क्या हो गया है, इन्फेक्शन हो गया है, कोशिका में इन्फेक्शन हो गया। अब जब इन्फेक्शन हो जाएगा तो इन्फेक्शन होने के बाद में जैसे ही इन्फेक्शन हुआ, ये सेल सोचेगी कि बाहर से कोई चीज़ आ रही है। जैसे मान लेते हैं कि ये सेल सरफेस है, ठीक है, ये सेल सरफेस है और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, मान लेते हैं ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। यहाँ पर पैथोजन आ गया और पैथोजन ने यहाँ पर एंट्री ले भी ली, एंट्री ले भी ली, तो अब ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, ये अपने आप को क्या करेगी, चेंज कर लेगी। ये चेंज इसलिए कर लेगी ताकि दूसरा जो कोई पैथोजन आए ना तो उसको क्या किया जाए, रिड्यूस कर दिया जाए, उसको बैठने नहीं दिया जाए, ताकि इन्फेक्शन ज़्यादा नहीं फैले आगे, ठीक है। तो सेल का इन्फेक्शन हुआ तो सेल ने क्या कर लिया, सेल ने अपनी प्रॉपर्टी में चेंज कर लिया। तो वो प्रॉपर्टी क्या होगी, चेंज इन परमिएबिलिटी।
ताकि कोई भी पदार्थ जो है बाहर से अंदर की तरफ में न जा सके, यानी कि बाहर से अंदर की तरफ में किसी पदार्थ को लाना क्या कर दिया इसने, प्रोहिबिटेड कर दिया कि भैया अंदर नहीं जाओगे तो नहीं जाओगे तो इसका मतलब बाहर से अंदर जाना क्या है, परमिएबिलिटी है, ठीक है ना। तो ये परमिएबिलिटी इसके अंदर आ जाएगी। अब परमिएबिलिटी अगर आ गई तो डेफिनेटली इस सेल के जो साइटोप्लाज्म है उस साइटोप्लाज्म में जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जो इलेक्ट्रोलाइट्स है वो काम करना बंद कर देंगे। क्यों? क्योंकि वो टूटेंगे नहीं, ठीक है। जो वाटर सोल्यूबल आयन है वगैरह वगैरह है वो उनका क्या हो जाएगा, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइसिस नहीं होगा और लॉस हो जाएगा। किसका हो जाएगा, इलेक्ट्रोलाइसिस का, ठीक है ना। तो ये कहने का मतलब है कि जो परमिबिलिटी है ये क्या करती है, ये कॉज करती है लॉस ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस का लॉस हो जाएगा और इलेक्ट्रोलाइसिस नहीं होगी तो डेफिनेटली क्या होगा, जो छोटे छोटे मॉलिक्यूल है जो वाटर के अंदर सोल्यूबल आयंस है वगैरह है वो ट्रांसपोर्ट नहीं होंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन क्या कर जाएगा, इनहिबिट कर जाएगा। तो सीधी सीधी बात है, small small water water soluble जो आयंस है, आयंस एंड मॉलिक्यूल जो है, molecule molecule can not can not transfer. तो जब ये अंदर नहीं जा पाएंगे, ट्रांसफर नहीं हो पाएंगे, तो सेल क्या होगी, डेड हो जाएगी, मर जाएगी, सीधी सीधी बात है। आई बात समझ में, ठीक है। तो ये बात हुई हमारी किसी फोर्थ नंबर वाली बात हो गई है कि प्लांट के रेस्पिरेशन और सॉरी प्लांट की परमिबिलिटी पर क्या इफेक्ट होता है पैरासाइट्स का या parasitism का, ठीक है। चलिए तो अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, और वो है अपना नंबर पाँच इफेक्ट, पांचवा इफेक्ट क्या है जी, ये पांचवा इफेक्ट देखो, ये इफेक्ट होगा ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन का, ठीक है ना। Effect on transcription and and translation and translation, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन पर भी इफेक्ट होगा और दूसरा ट्रांसलेशन के ऊपर भी क्या हो जाएगा, इफेक्ट हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखो, यहाँ देखते हैं हम, ये हमारे पास है पैथोजन, ठीक है, ये पैथोजन है और इस पैथोजन ने कर दिया है अटैक, ठीक है, अटैक कर दिया। इसके ऊपर किया, या तो ये टिश्यू के ऊपर अटैक करेगा, और जाहिर सी बात है टिश्यू से बाद, टिश्यू के बाद में क्या आएगी, बेसिकली किस पर अटैक करेगा, सेल के ऊपर अटैक करेगा, ठीक है। तो ये जब सेल के ऊपर अटैक करता है तो ये चेंज कर देता है, क्या चीज़ें चेंज कर देता है, यहाँ पर बदलाव होते हैं। किसमें बदलाव होते हैं, सेल की कंपोजिशन में बदलाव हो जाएगा।
ठीक है ना, उसके फंक्शन में बदलाव हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? उसकी कंपोजिशन बदल जाएगी, फंक्शन बदल जाएंगे, उसका स्ट्रक्चर बदल जाएगा सेल का, मतलब कि बदलने की कोशिश करेगा, ठीक है ना। उसके अलावा यहाँ पर क्रोमेटिन, क्रोमेटिन का भी फंक्शन और जो स्ट्रक्चर है, कंपोजिशन है, वो सब कुछ बदल जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, जो क्रोमेटिन है आपका, क्रोमेटिन, उस क्रोमेटिन का स्ट्रक्चर, फंक्शन और कंपोजिशन, ये सब क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो सीधी सीधी बात है, ये जो भी चेंज होगा, ये किस में चेंज होगा, ये डीएनए के अंदर चेंज होंगे। ये चेंज किसके अंदर होंगे, डीएनए के अंदर। इसका मतलब है कि डीएनए जो है वो यहाँ पर अफेक्ट होगा। तो अगर डीएनए अफेक्ट होगा तो ये भी क्या करेगा, उनके फंक्शन को क्या करेगा, सेल के फंक्शन को अफेक्ट करेगा। फंक्शन ऑफ सेल क्या हो जाएंगे, अफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। सेल के जो फंक्शन है वो क्या हो जाएंगे, अफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो पैथोजन है आपका, ये जो पैथोजन है, ये पैथोजन जब अटैक होगा, अटैक होगा तो उस अटैक से बचने के लिए, उस पौधे को उस अटैक से बचाने के लिए ये प्रोटीन बनाना शुरू करेगा। तो जब ये प्रोटीन बनाना शुरू करेगा तो ये तो है कि नहीं भाई एक प्रोटीन बना के छोड़ दिया काम, दो प्रोटीन बना के काम छोड़ दिया, ऐसा नहीं होगा। ये हायर लेवल पर क्या करेगा, प्रोटीन बनाएगा। तो इसके लिए इसको आरएनए की रिक्वायरमेंट होगी, ज़्यादा से ज़्यादा आरएनए बनाएगा। तो जब पैथोजन अटैक करता है तो ज़्यादातर क्या हो जाता है, हायर लेवल पर, higher level of RNA, RNA का जो लेवल होता है वो क्या हो जाता है, हायर हो जाता है, ठीक है। तो जब आरएनए बन गया, अब आरएनए ज़्यादा मात्रा में है तो डेफिनेटली ये क्या करेगा, ये इंक्रीज कर देगा, मतलब इसकी वजह से इंक्रीज हो जाएगा क्या, ट्रांसक्रिप्शन, एक तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, और दूसरा प्रोटीन का सिंथेसिस। ट्रांसक्रिप्शन तो इंक्रीज होगा ही होगा, उसके साथ साथ क्या चीज़ हो जाएगी, प्रोटीन सिंथेसिस भी इंक्रीज हो जाएगा। क्यों कर रहे हैं ये, ये इसलिए कर रहे हैं अपने डिफेंस के लिए, ठीक है ना। किसके लिए कर रहे हैं ये, for defence, defence mechanism, defence mechanism, ठीक है ना। अपने आप को बचाने के लिए ये इस तरह की कंडीशन कर रहे हैं कि ये इंक्रीज कर रहे हैं ट्रांसक्रिप्शन को, ठीक है ना। ट्रांसक्रिप्शन इंक्रीज हुआ, आरएनए जब बहुत सारा बन गया तो ट्रांसक्रिप्शन करेगा, ट्रांसक्रिप्शन करेगा तो जाहिर सी बात है प्रोटीन बनेगी। अब ये जो प्रोटीन होगी ये किसमें काम आएगी, उस पैथोजन से डिफेंस करने में काम आएगी, उसके लिए ही बनाई जाएगी, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर इफेक्ट होता है किसके ऊपर, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन। अगर पैथोजन ही नहीं आता तो आसानी से अपना जो बनना था वो बन रहा था, जो इसको करना था वो कर रहा था, आराम से सेल चल रही थी और अपना जीवन यापन कर रहे थे। लेकिन जैसे पैथोजन आया, इन्होंने अपने अंदर ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन को क्या कर लिया भाई, इंक्रीज कर लिया। क्लियर बात। चलिए अब आगे आ जाते हैं, वो लास्ट फाइनल पॉइंट हमारा, इफेक्ट ऑन प्लांट रिप्रोडक्शन।
इफेक्ट ऑन प्लांट रिप्रोडक्शन, ठीक है, effect on plant reproduction, plant reproduction में क्या इफेक्ट डालेगा? देखो सीधी सीधी बात है, अगर आपके पास कोई पैथोजन है और ये पैथोजन सीधा सीधा अटैक कर दे आपके फ्रूट के ऊपर, फ्लावर के ऊपर, सीड के ऊपर, तो रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। और खत्म हो जाएगा तो प्लांट में रिप्रोडक्शन नहीं हो पाएगा। तो पैथोजन क्या करे, पैथोजन अगर अटैक कर दे, पैथोजन क्या कर दे, अटैक कर दे, किसके ऊपर करे अटैक, फ्लावर के ऊपर, तो यहाँ पर कोई वो जो है फ्लावर ऑर्गन वो बन नहीं पाएगा। दूसरा फ्लावर ऑर्गन है लेकिन फ्रूट के ऊपर भी वो कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा वो किस पर कर सकता है, सीड के ऊपर भी इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये सब क्या करेंगे, इस किसी दूसरे प्लांट को रिप्रोड्यूस नहीं होने देंगे। यहाँ पर इसके इन्फेक्शन से क्या हो जाएगा, ये फ्लावर फ्रूट सीड ये मर जाएंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई, ये फ्लावर फ्रूट सीड सब मर जाएंगे, मर जाएंगे तो रिप्रोडक्शन नहीं हो पाएगा। दूसरी बात, ये जो पैथोजन है ये डायरेक्टली अटैक कर दे, मान लो डायरेक्टली क्या करे, अटैक कर दे, ठीक है, डायरेक्टली अटैक, अटैक करे, अटैक करेगा तो ये क्या करेगा, सीधा सीधा इंटरफेयर करेगा, इंटरफेयर कर देगा, और इंटरफेयर कर कर ये इनहिबिट कर देगा, रोक देगा किसको, फ्रूट, सीड और फ्लावर के प्रोडक्शन को, इनको ये रोक सकता है। तो इस तरह से हमारे फिजियोलॉजिकल इफेक्ट होते हैं पूरे, कि कोई पैथोजन है, वो पैथोजन जब इन्फेक्शन करेगा, पैथोजेनिसिटी शो करेगा, तो किस किस के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो हमने सबसे पहला इफेक्ट पढ़ा इसके अंदर, पहले तो हमने देखा कि पैथोजेनिसिटी के अकॉर्डिंग क्या होता है, फिर हमने पहला इफेक्ट पढ़ा इसके अंदर क्या है, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में जो लीफ है उसकी क्या स्थिति बनती है, तीन तरह की स्थिति बनती है, क्लोरोसिस, लीफ स्पॉट, नेक्रोसिस वगैरह, ठीक है। फिर हमने कहा कि भाई इफेक्ट पहले तो फोटोसिंथेसिस पे हो गया, उसके अलावा इफेक्ट होता है ट्रांसलोकेशन के ऊपर, जो वाटर मटेरियल है वो नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे की तरफ में मूवमेंट नहीं कर पाता, क्योंकि ये जो सिस्टम है ये भर जाता है किससे, बैक्टीरिया से, तो ऊपर नीचे पानी नहीं जाने देता, ठीक है। तीसरी बात हमने कही इसके अंदर effect on plant respiration, plant के रेस्पिरेशन पे भी इफेक्ट डालेगा ये, है ना, सीधी सी बात है, क्योंकि जब कोई चीज़ इन्फेक्ट होगी, जैसे मान लो आपको बुखार आ गई तो हमारी सांसें तेज अपने आप ही हो जाती है, हमारी जो सेल है उनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, तो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ऐसी कंडीशन में हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो रेस्पिरेशन की वजह से हमें वो एनर्जी जल्दी जल्दी माइटोकॉन्ड्रिया टूटते हैं और हमें ऊर्जा मिल जाती है, एटीपी मिल जाता है, ठीक है। तो इस वजह से ये रेस्पिरेशन कंटिन्यूस राइज होगा। अब कंटिन्यूस राइज तो हुआ, लेकिन क्यों हुआ, इसलिए हुआ कि वहां पर जो ऑर्गेनिज्म है उसने कर दिया मल्टीप्लिकेशन, और मल्टीप्लिकेशन के साथ साथ कुछ ऑर्गेनिज्म जो है यहाँ पर स्पोरुलेशन भी कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये कंडीशन बनती है। दूसरी बात हमने की कि चलो कोई बात नहीं है, ये सारी कहानी होने के बावजूद भी कुछ ऐसे तरह के कंडीशन बनती है कि वहाँ पर फिनोलिक कंपाउंड को क्या कर दिया जाता है, एक्युमुलेट कर दिया जाता है, जहाँ पर रोग हो रखा है, जहाँ पर रोग हो रहा है, ताकि वो रोग जो है ना आगे नहीं बढ़े, बाउंड्री खींच दी जाती है, बाउंड्री बना दी जाती है। अब रोग आगे नहीं बढ़ेगा, आगे नहीं जाएगा। जैसे मान लो इस पर्टिकुलर, जैसे मेरा ये पाम है, मान लो इसको ये लीफ है, लीफ के अंदर यहाँ पर मान लीजिए कोई डिजीज कोज हो गई, डिजीज कोज हो गई तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, सिक्रेशन कर दिया जाएगा फिनोलिक कंपाउंड का। ये फिनोलिक कंपाउंड क्या करेंगे, यहाँ जो मटेरियल है उसको आगे जाने नहीं देंगे, मतलब ये जो पैथोजन है उसको आगे नहीं जाने देंगे। लेकिन साथ साथ ऑक्सीडेशन हो रहा है ना, तो ऑक्सीडेशन होने की वजह से और एक्युमुलेशन होने की वजह से इस, अ, जो फिनोलिक कंपाउंड है इसका भी क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। जब ये ऑक्सीडेशन हो जाएगा तो ऐसी अवस्था कहलाती है बीमारी की अवस्था, और फिर से रेस्पिरेशन बढ़ जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। बात समझ में आ गई? तो ये कंडीशन यहाँ पर चलती रहेंगी। ठीक, चलिए तीस चौथी बात की हमने परमेबिलिटी की। डेफिनेटली सही बात है, अगर सेल के अंदर कोई, अ, अन-, अनयूजुअल या अननोन टाइप की कोई, अ, स्पीसीज है या कोई इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, वो एंटर कर गया, एंटर कर गया तो अब दोबारा फिर से भी तो आ सकता है ना उसी तरह के मॉलिक्यूल एनवायरनमेंट बहुत सारे हो सकते हैं। तो ये क्या करती है, सेल अपने आप ही अपनी परमेबिलिटी में चेंज कर लेती है, बदलाव कर लेती है कि अब कोई दूसरी चीज़ इसके अंदर एंटर नहीं कर पाएगी। तो एंटर नहीं कर पाएगी तो डेफिनेटली जो आयंस है जो बाहर की तरफ है, बाहर की तरफ है या अंदर की तरफ है, उनका मूवमेंट रुक जाएगा। मूवमेंट रुक जाएगा तो सेल के ऊपर सीधा सीधा, अ, जो है क्या है, इफेक्ट पड़ेगा। ठीक है, और इसके बाद हमने पढ़ा effect on transcription and translation. तो ट्रांसक्रिप्शन पर इफेक्ट तो पड़ेगा ही सही, भाई पैथोजन आ गया, पैथोजन आ गया तो वो क्या करेगा, वो इंटरफेयर कर देगा किसके अंदर, सेल के फंक्शन में, उसकी कंपोजिशन में और उसकी स्ट्रक्चर में। और यही बदलाव आगे किस में चले जाएंगे, क्रोमेटिन में चले जाएंगे। क्रोमेटिन का मतलब कि डीएनए में चले जाएंगे, और डीएनए में चले जाएंगे तो सेल के फंक्शन जो है वो अफेक्ट हो जाएंगे। अब सेल के फंक्शन अफेक्ट हो, अफेक्ट हो जाएंगे तो, अ, जैसे मान लो हायर प्लांट की बात करें तो ये हायर लेवल पर क्या होता है, आरएनए का फॉर्मेशन करता है, जिससे ट्रांसक्रिप्शन बढ़ता है। ट्रांसक्रिप्शन बढ़ने के साथ साथ प्रोटीन का निर्माण भी बढ़ता है। ये प्रोटीन किस लिए बनाई जाती है, ताकि कोई पैथ-, जो पैथोजन आया उससे डिफेंस किया जा सके, उससे लड़ाई की जा सके। और लास्ट एंड फाइनल इफेक्ट है प्लांट रिप्रोडक्शन का। प्लांट का रिप्रोडक्शन अगर कोई पैथोजन अटैक करता है तो अगर वो, अ, जेनेटिक ऑर्गन पर अफेक्ट करता है तो वो ऑर्गन काम करना बंद कर देंगे और जो रिप्रोडक्शन है प्लांट का वो नहीं हो पाएगा। चलो मान लीजिए फ्लावर के ऊपर किया तो पूरा सिस्टम ही खत्म हो गया, फ्लावर के ऊपर ना करके फ्रूट पे कर दिया तो फ्रूट खराब हो गया तो हम उसका डिस्पर्सल नहीं कर पाएंगे, उसको फेंक देंगे, गाड़ देंगे जमीन के अंदर। और अगर फ्रूट पे भी नहीं हुआ इन्फेक्शन तो मान लीजिए सीड पर हो गया, सीड पर हो गया तो वो अगले बार ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह कुछ पैथोजन ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली, अ, जो है कुछ केमिकल स्रावित करते हैं, कुछ केमिकल का सिक्रेशन करते हैं और उन सिक्रेशन की वजह से जो प्रोडक्शन है फ्लावर का, फ्रूट का और सीड का, वो क्या है, रुक जाता है। जैसे अभी मान लीजिए आपने कोई मिर्ची बो रखी है, टमाटर बो रखा है और उसके अंदर मान लीजिए कोई रोग लग गया, तो रोग लग गया तो सीधी सीधी बात है वहाँ पर प्रोडक्शन को इनहिबिट कर दिया गया है। इनहिबिट हो गया तो प्रोडक्शन कम हो जाएगा और प्रोडक्शन कम हो जाएगा तो आय भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है।
तो ये था हमारा आज का टॉपिक, ये हमने पढ़ा, एनालाइज किया, समझने की कोशिश की। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर की। तब तक के लिए good bye, thank you very much.